નहें हुँ संंधिय क्ली लेगें, आज हम बनाएंगे बत्वा की पुरी एक बइल लात्गे लिए स那就 करने के बाद में мной डख देए singular , य को डखी और भीव राए लेगेend हैं शोल य के बाद वभीव दें धूल करकें है वा APPाओ DOC विराज होiene अच yolk एक ब्लेट में डालेंगे फ्रेंट्स, पानी को पो बातोा को अलग करने है। तो यी जाए फ्रेंगे लाइट से लेने के बाद इसमें आदा इंच की अधरक लेले हैं अधरक चोटी-चोटी पीसस काट रहे हैं में चोटी-चोटी पीसस काट के सबको मिक्सी में चलाएंगे फ्रेंट्स देखें मैं इसको चोटी-चोटी पीसस काट रहे हैं काटने के बाद इसमें डालेंगे हरेमिच फ्र करना है friends देखिए मैंने इसको मिक्सि में चला के दिखाती हूं इसके देखिए friends हमारे पेश्ट रड़ी हो गया अब इसी पेश्ट में न हमने बतवा डालना है friends पाने नहीं औहीं होने मैं लेका इतना आच्य सा aipa dzen बन गया हमारा में परेस्ट रडी होगया । इक साइड में बड़ा रखती है यो लोग बड़ीयो ॹजा बसे नहीं के बाद टेबलफ उड़ा आधा अजवयन डालाए। अजवें डालने के बाद इसमें आफ टीस्पून जीरा डाल रहे हैं जीरा डालके दोनों अच्छे से फ्राइ होने के बाद हम मिक्सी में चला है तो इस पेस्ट को इसमें डालेंगे डालने के बाद इसको अच्छे से पकाना है इस पेस्ट पूरा ड्राइ हो जाएगा इसे 10-10-60 आपने तक चलाना है पूरा ड्राइ पानी जितना पानी उसमें सारे पानी कतम हो जाएगाँ देखे कि इसमें आफटीस्पून सॉल्ल डीजिक आपकी टेस्ट का एकोडिंग भी डालगी ज़्यकर ज़्यक 때도 इसके बाद पूरा इसे चलाते है ना चलाना फ्रेंस चो मीडियम फ्लेम में रखे इसे चलाना है पूरा ये एकदम तीक हो जाएगा फ्रेंस ये पानी पूरा सोके अच्छा से एकदम तीक होने तक पकाना है फ्रेंस देखें दीरे-दीरे तीक होने शुरू होगी है फ्रेंस एकदम तीक हो जाएगा तब हमें गयास बंद करना है फ्रेंस देखे इससे दीरे दीरे चलाते रहना एकदम तिक हो जाएगा फ्रेंस देखे इससे चलाते रहना चला चोड़ना नहीं है फ्रेंस इससे चलाना है फ्रेंस नहीं तो नीचे से जल जाएगा फ्रेंस मीडियम फ्लेम में रख एक स्पून ज्याधे स्टफिंग नहीं करना है छेटेशन आलू पोराटा की तरह इसलिए इसको बैलना है इसको ज्जाधे जोर से नहीं करना नहीं तो बाहर आजाएगा साइड में से अलका हाथ से आराम से बढ़ा भाउडा भी नहीं बनाना मीडियम सबीक में सकता है में एक साइड में राख ठाए है ऐसको अश्चछा से बना कि इसको एक साइड में राख रहे है दूसरा यह भी रोटी बना लिए इसको भी देखे इसको भी डिखा रहे है एक आरव भान operation पूरस्पून भी नहीं बना है अब टीश्पुरिंज जैसे जिसमें ज़्दी बाहर आ जाते है नहीं तो इसलिए इसको स्टफिंग कर दिया है अच्छा से स्टफिंग करके इसको भी रोटी की तरह बेलना इस रेस्पी बहुत टेस्टी बनता है स्टफिंग में इसलिए मनीच गता है इस रेस्पी के एक बार ज़रुत रा करना इसको भी वैसे मैंने पुरी की में बना ना अब गार पुरी में डाल आते हैं मैंने वैसे सें मोर पुरी की तरह बना घरियं याLEY डूसरी आट कीक्ट है इसे पूरी बना रहे है एक नम गॉल्डन ब्राउन कलर आने तक अच्छा से प्राइ कीजिए मैंने सारे पूरी वैसे बना लिया फ्रेंट्स मैंने देखे कितना अच्छा से बन गया है मैंने ऐसे सर्व किया ग्रीन शेटनी और टमाटा सॉस के साथ सर्व कर दिया उसके हम तोड़ा से स्टापिंग किया था फिर भी कितना ज्यादा बरा हुआ फ्रेंट्स देखे बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंट्स अब इस रेस्पी को जरू ट्राइक करना अगर मेरी रेस्पी पसंद आ गया तो मेरे चैनल को प्लीज लाइक